Hello Guys, तो आज हम अपने चैनल पे फाइनली सबसे पहला जो Q&A है वो पोस्ट कर रहे हैं। इस चीज़ को लेकर मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। अपने यूट्यूब पे भी जो हमारी सब्सक्राइबर फैमिली है वो नियर अबाउट 4.5K के आसपास आ चुकी है। तो इसके लिए सबसे पहले आप सभी लोगों का thank you. अब Q&A से रिलेटेड मैंने आप सभी के लिए एक कम्युनिटी पोस्ट करा था जिसमें आप सभी लोगों से आपके क्या क्या क्वेश्चन हैं वो मैंने पूछे थे। एंड मानना पड़ेगा काफ़ी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आप सभी लोगों ने मुझसे वहाँ पे पूछे हैं। कुछ क्वेश्चन मैंने इंस्टाग्राम या फिर अपनी जो यूट्यूब की रिसेंट वीडियोज़ है उससे भी पिक करे हुए हैं। और ओवरऑल इस Q&A के अंदर मैं क्या शेयर करने वाला हूँ वो बताऊं तो इस वीडियो के अंदर मैंने ऐसे क्वेश्चंस ज़्यादा पिक करे हुए हैं जिन पे मैं प्रॉपर वीडियोस अभी नहीं बना सकता, लेकिन हाँ आप सभी लोगों के साथ डिस्कस करना या फिर कह सकते हैं शेयर करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो Hello Guys, मेरा नाम है Sumit, welcome to my channel जिसमें हम करते हैं product unboxing, product review and tech talks. तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं इन सब चीज़ों में तो प्लीज़ हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। इस टाइम पर जो हमारे चैनल पर सब्सक्राइबर गोल चल रहा है वो ओनली 5000 सब्सक्राइबर का है, जिसके आप देख सकते हैं हम काफ़ी ज़्यादा नज़दीक है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर जाना। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करके जाना और हो सके तो इसे एंड तक देखना। तो चलिए अब जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस Q&A के अंदर काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे रिलेटेड या फिर मेरी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड भी कुछ सवाल पूछे हुए हैं, तो उनका भी मैं जल्दी से जवाब दे देता हूं एक एक करके। तो सबसे पहले क्वेश्चन अपने नीलेश भाई का आया और ये मुझसे पूछते हैं कि मैंने अपने चैनल का नेम जो है वो अपने नेम पे क्यों रखा है। तो मैं आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ कि ऑलरेडी मैं दो या तीन बार अपने चैनल का नेम कर चुका हूँ, जब मेरे ख्याल से मेरे वन या फिर टू सब्सक्राइबर्स के आसपास थे। लेकिन इतना चेंज करने के बावजूद मेरे को अपने चैनल का जो नेम है वो पसंद नहीं आया। उसके बाद मेरे दिमाग में यही आइडिया आया कि मेरे ख्याल से कोई बड़ा यूट्यूबर सुमित नेम से नहीं है, तो मैंने अपने नेम के साथ ही जाना सही समझा। तो अब आप बताना कि अगर आपके पास कोई चैनल का नेम अच्छा है तो हो सकता है अगर मेरे को पसंद आ जाए तो मैं चेंज उसे कर सकता हूँ। अगला सवाल एक भाई ने पूछा हुआ है, अपने नेम से इनकी आईडी नहीं है। इनका सवाल ये है कि क्या भाई आप स्टूडेंट हो या फिर जॉब के साथ साथ अपना यूट्यूब का चैनल आप ऑपरेट करते हो। तो इस सवाल का जवाब ये है कि मैं बीटेक सी एस फोर्थ ईयर का स्टूडेंट हूँ, फोर्थ ईयर में आने वाला हूँ, थर्ड ईयर के अभी एग्जाम इसी महीने मेरे होने वाले हैं। तो अब अगला सवाल, नेक्स्ट गौतम भाई ने एक क्वेश्चन हमसे पूछा है, थोड़ा सीरियल वाइज करके मैं आपको इसका आंसर दे रहा हूँ। इनका सवाल ये है कि भाई क्या आप नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हो? स्पेसिफिकली यहाँ पे इन्होंने आसाम मेंशन करा हुआ है। तो इसका सवाल का जवाब अगर मैं दूं तो मैं नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग नहीं करता हूं, मैं उत्तराखंड से बिलोंग करता हूं, मैं पहाड़ी हूं। और इसलिए आपको लगता होगा काफ़ी सारे लोगों को कि मैं नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करता हूं, क्योंकि हमारे जो फेस है उत्तराखंड और नॉर्थ ईस्ट की जो स्टेट्स हैं उन सबका एक तरीके से मैच होता है। और जो उत्तराखंड से जानना चाहते हैं मैं कौन सा वाला पहाड़ी हूँ, तो भाई मैं गढ़वाली हूँ, लेकिन मेरे को कुमाऊनी भी समझ में आती है और गढ़वाली भी, और दोनों को मैं थोड़ी बहुत बोल भी लेता हूँ। अब चलते हैं अगले सवाल पे। नेक्स्ट अपने एक श्रीधन भाई हैं, उनका जो कमेंट आया हुआ है, कोई क्वेश्चन उन्होंने नहीं पूछा है, तो ये कहते हैं कि भाई जैसे जैसे सब्सक्राइबर आपके बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे आप मोटे होते जा रहे हो। तो भाई इसमें बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है।
या फिर क्या पता थोड़ी बहुत हो भी सकती है। अगला सवाल, काफ़ी सारे लोगों ने बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस मुझसे पूछे हैं मेरे कंटेंट से रिलेटेड, मेरी वीडियो से रिलेटेड, तो सबका एक एक करके मैं आपको जवाब देता हूं। और काफ़ी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस यहाँ पे आप सभी लोगों ने मुझसे पूछे हैं। तो सबसे पहले चीकू जी के यहाँ पे क्वेश्चन आता है। तो चीकू जी, आपका नाम सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा प्यारा है, और उसके बाद उन्होंने क्वेश्चन हमसे पूछा हुआ है कि iPhone 12 mini का अगस्त में क्या प्राइस रहने वाला है, और दूसरा इनका क्वेश्चन है कि iPhone 13 के लॉन्च होने के बाद कौन सा जो आईफोन है वो डिसकंटिन्यू होने वाला है। तो सबसे पहले अगर आपका जवाब दूँ तो iPhone 12 mini का मेरे ख्याल से जो सबसे लोएस्ट जो मैंने प्राइस देखा है वो 56 या 55,000 रुपीज़ के आसपास मैंने देखा हुआ है। तो इससे मेरे ख्याल से अभी तो इससे ज़्यादा लो नहीं आएगा, लेकिन हो सकता है कि iPhone 13 लॉन्च के बाद iPhone 12 mini और iPhone 12 दोनों का जो प्राइस है वो थोड़ा थोड़ा और कम हो जाएगा। और अगस्त तक की बात करूँ तो मेरे को वही लगता है कि अगस्त में जो 15 अगस्त की सेल आती है उसमें आपको लोएस्ट फिर से आपको 54 या 55 के आसपास ये फ़ोन आपको देखने को मिल जाएगा। और नेक्स्ट इनका क्वेश्चन है कि iPhone 13 के बाद कौन सा जो आईफोन है डिसकंटिन्यू हो जाएगा, लेकिन मेरे को ये श्योर मैं कह सकता हूँ कि iPhone 13 के लॉन्च होने के बाद जो iPhone Xr है वो मार्केट से बहुत तेज़ी से गायब होने वाला है। तो अगर आप प्लान कर रहे हैं, वैसे मैं बिल्कुल भी एडवाइस नहीं देता हूँ iPhone Xr लेने की, लेकिन अगर आप प्लान कर रहे हैं iPhone Xr लेने की तो फिर आपको जल्दी से जल्दी ये फ़ोन लेना पड़ेगा, क्योंकि ये मार्केट से बहुत जल्द गायब होने वाला है। अब अगला सवाल सुभाष शुक्ला जी ने पूछा हुआ है। इनका कहना यह है कि अगस्त सितंबर में लेने का प्लान कर रहे हैं iPhone 12 one twenty eight G B, और ये पूछ रहे हैं कि 65 के अंदर ये डिवाइस आप ले सकते हैं या फिर नहीं ले सकते। तो सितंबर के एंड या फिर अक्टूबर के मिड में आपको iPhone 13 का लॉन्च इवेंट भी देखने को मिलेगा। और लॉन्च इवेंट के साथ साथ एप्पल जो है अपने लास्ट ईयर के जो फोन होता है उसमें भी जो प्राइस ड्रॉप है वो करता है। और ऑफिशियली आपको पता है कि इंडिया में स्टोर इनका ऑनलाइन चल रहा है, तो वो यहाँ पर भी रिफ्लेक्ट होगा। साथ ही साथ में जो मेड इन इंडिया डिवाइस है वो भी आप ले सकते हैं। तो आपको प्राइस में काफ़ी बड़ा जो डिफरेंस है वो देखने को मिलेगा और आराम से आप 65,000 तक का अपना जो डिवाइस है iPhone 12 वो ले सकते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से आपको iPhone 13 का लॉन्च होने का वेट कम से कम करना चाहिए। अगला सवाल प्रशांत जी ने यहाँ पे पूछा हुआ है कि 11 और 12 के बीच में कंफ्यूज है, इनको कौन सा डिवाइस लेना चाहिए। साथ साथ इन्होंने लास्ट में OnePlus 9R को भी ऐड करा हुआ है। तो मैं आपसे कहना चाहूंगा तीनों जो डिवाइसेस हैं वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट प्राइस बजट के अंदर आते हैं। और अगर आप कंफ्यूज हैं 11 और 12 में तो 11 में आप इस टाइम पे बिल्कुल सजेस्ट नहीं करता। 12 तक अगर अपना आपका बजट पुश कर सकते हैं तो आपको 12 ही लेना चाहिए। और अगर आप कंफ्यूज हैं OnePlus 9R और iPhone 11 को लेने में, तो लॉन्ग टर्म आप यूज़ करना चाहते हैं तो OnePlus 9R मेरे ख्याल से अब ज़्यादा बेटर रहेगा। अब अगला सवाल नीरज जी ने काफ़ी बढ़िया पूछा हुआ है, इसके ऊपर मैं प्रॉपर वीडियो बनाना चाहता था लेकिन काफ़ी छोटी वीडियो हो जाएगी। उनका सवाल ये है कि क्या iPhone 12 50,000 रुपीज़ के आसपास के बजट में क्या आप ले सकते हैं या फिर नहीं। तो हाँ, बिल्कुल ले सकते हैं। लास्ट ईयर की ही बात है, काफ़ी सारी पुरानी वीडियोज़ के अंदर भी मैं बता चुका हूँ कि iPhone 11 की जब मैंने वीडियोज़ बनाई थी मेरे ख्याल से 65 या 68 की उसकी प्राइसिंग थी, और मैंने कहा था कि इसका बहुत जल्द आपको प्राइस ड्रॉप देखने को मिलेगा आगे आने वाले 2 या 3 महीने के अंदर। और उसके बाद काफ़ी सारे लोगों ने क्लिक बेट करके जो है नीचे मजाक उड़ाया, काफ़ी सारे लोगों ने हेट कमेंट वगैरह भी करते रहे, लेकिन 2 महीने बाद ही उसका जो प्राइस है वो 50,000 से नीचे आ गया था, 47 और 48 के आसपास जो इस टाइम पे प्राइस चल रहा है वो तब से ही चला आ रहा है। मेरे ख्याल से दिवाली के आसपास उसका जो प्राइस ड्रॉप वो हो गया था। तो हाँ, बिल्कुल आप ले सकते हैं, प्राइस के बारे में इतना मत सोचिए। अब जो है वो 50 के अंदर तो मैं नहीं कर सकता, लेकिन हाँ 54 या 55 के आसपास आप iPhone 12 64 GB आप ज़रूर ले सकते हैं। तो iPhone 12 made in India लेने की सोच रहे हैं काफ़ी लंबे समय से, लेकिन उनको मार्केट में डिवाइस अभी तक देखने को नहीं मिल रहा है, तो इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है। और ऊपर आई बटन पे एक वीडियो मैंने प्रॉपरली बताया हुआ है कि iPhone 12 made in India अभी तक मार्केट से क्यों गायब है। नेक्स्ट एडवाइस मैं उन लोगों को देना चाहता हूँ जो iPhone 12 लेने का सोच रहे हैं आने वाले चार से पाँच महीने के अंदर, तो उन सभी लोगों से मैं कहना चाहूँगा कि कम से कम iPhone 13 का लॉन्च इवेंट का आप वेट जरूर करिए, क्योंकि प्राइस ड्रॉप उसके बाद आपको अच्छे खासे देखने को मिलेंगे। अभी वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया कि आईफोन जब 12 लॉन्च वगैरह हुआ था तब ऑफिशियल एप्पल की जो वेबसाइट है इंडिया के अंदर ऑपरेट नहीं कर रही थी, तो आईफोन लेवल पे इतना ज़्यादा असर देखने को हमें नहीं मिला। लेकिन ऑफिशियली अब जो इंडिया में वेबसाइट एप्पल वालों की चल रही है, तो इस बार जो इंटरनेशनली ये प्राइस ड्रॉप करेंगे वो भी इंडिया के अंदर रिफ्लेक्ट होगा। साथ ही साथ आपको टैक्स के बारे में मैंने बताया कि iPhone 12 made in India जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा अगस्त के अंदर, और उसके बाद जो आपके जो टैक्सेस हैं वो बच के आपको काफ़ी बड़ा जो प्राइस ड्रॉप है वो iPhone 12 के अंदर देखने को ज़रूर मिलेगा। जो मेरा पर्सनल गेस है वो मेरे को ऐसा लगता है कि आपको सिक्सटी थाउजेंड के अंदर या फिर इसके आसपास आप ये डिवाइस ले सकते हैं, और अगर लीक्स वगैरह की माने तो आपको ये डिवाइस आराम से 63 या 64 के आसपास मिलने वाला है। लेकिन मेरा ऐसा पर्सनल गेस है कि सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास जो है वो आपको ये डिवाइस देखने को मिल सकता है। अगला सवाल जो मैट्रिक्स गेमिंग ने हमसे पूछा हुआ है कि क्या उनको iPhone Xr 2021 में लेना चाहिए या फिर iPhone SE3 का वेट करना चाहिए। तो दोनों टॉपिक पे मैं वीडियो बना चुका हूं कि iPhone Xr 2021 में आपके लिए कैसा रहेगा, और जहां तक इनके चैनल नेम से मुझे लग रहा है कि ये जो डिवाइस है गेमिंग के लिए देख रहे होंगे, तो इसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है। अगर आप भी चाहते हैं कि iPhone Xr आपको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहते, तो ऊपर आई बटन पर वीडियो आ रही होगी, iPhone Xr में डिटेल में वीडियो बना रखी है कि 2021 में आपको वो ले या फिर ना ले। और अगर बात करें iPhone SE3 की, तो रिसेंटली मेरे ख्याल से मैंने last second video iPhone SE3 के ऊपर भी बना रखी है, डिटेल में एक एक जो डाउट है वो सारे मैंने क्लियर करे हुए हैं। तो ये जो वीडियो है वो भी आप ऊपर आई बटन पे या फिर मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं iPhone SE3 के बारे में। अब लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे रुपेश कुमार जी ने पूछा हुआ है कि पचास हजार के बजट के अंदर सबसे जो बेस्ट डिवाइस है वो कौन सा रहेगा। तो अगर मैं इसका आंसर दूं तो अगर आप पर्टिकुलरली गेमिंग के लिए कोई डिवाइस ढूंढ रहे हैं तो ROG 5 काफी माइंड ब्लोइंग फोन है। इसकी स्पेसिफिकेशन अगर आप देखना बैठेंगे तो काफी ज्यादा बढ़िया और टॉप ऑफ the line आपको इसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह दिख जाएंगी किसी भी फ्लैगशिप डिवाइसेस से। तो मेरे ख्याल से अगर गेमिंग के लिए जो डिवाइस अगर आप ढूंढ रहे हैं तो ROG 5 आपके लिए सबसे ज्यादा बेस्ट रहेगा। अगर बात करें कि पचास हजार के अंदर आपको कौन सा ऐसा डिवाइस लेना चाहिए जो आपको वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड कर दे, तो सबसे पहले क्या क्या ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। iQOO 7 Legend, OnePlus 8 Pro, Samsung S20 FE 5G वाला वेरिएंट और साथ में जो लास्ट OnePlus 9। तो इन चारों में से अगर वैल्यू फॉर मनी डिवाइसेस की मैं बात करूं तो पहला लगता है मुझे iQOO 7 Legend, लेकिन काफी सारे लोग iQOO जैसे ब्रांड पे ट्रस्ट नहीं करना चाहते, तो उसके बाद मैं कहूंगा OnePlus 8 Pro काफी ज्यादा वैल्यू फॉर मनी आपको प्रोवाइड कर देगा। कार्ड ऑफर्स के साथ ये 45 46 के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मुझे एक दिक्कत देखने को मिलती है कि ये लास्ट ईयर का फोन है और अगर आप इतना पैसा लगा रहे हैं तो आप बिल्कुल लेटेस्ट फोन लेना चाहते हैं, तो इसके लिए मैं आपसे कहूँगा वेट करिए, दो महीने का वेट करिए। वन प्लस जो 9T है इसके ऊपर मैंने लेटेस्ट एक वीडियो बना रखी है जो कि मुझे लगता है काफ़ी बढ़िया डिवाइस रहने वाला है। और वन प्लस जिससे हम काफ़ी ज़्यादा नाराज़ चल रहे हैं क्योंकि काफ़ी जो इनकी स्पेसिफिकेशंस हैं वो इतनी ज़्यादा खास नहीं लग रही, लेकिन प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई रहता है। तो OnePlus 9T से हम हो सकता है कि सेटिस्फाई हो पाए। तो OnePlus 9T मेरे ख्याल से 52 के आसपास रहेगा। मैंने प्राइसेस अपनी जो लास्ट वीडियो है उसके ऊपर नहीं बताया क्या क्या स्पेक्स रहने वाली है, ऊपर आई बटन पे आप फिर से वीडियो देख के जा सकते हैं या फिर आप मेरे चैनल पे भी देख सकते हैं। OnePlus 9T से रिलेटेड जितनी भी स्पेक्स और रूमर्स आई है उसको मैं काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्टली फॉलो कर रहा हूँ। और इसका जो प्राइस है वो 52 के आसपास रहने वाला है। अभी तक जो अपडेट है वो कुछ ऐसे ही मिली है, लेकिन हो सकता है कि ये थोड़ा बहुत टच करके 54 के आसपास भी जा सकता है। लेकिन हाँ, OnePlus 9T जो कमी OnePlus 9 में रह गई वो सारी पूरी करने वाला है। और जो प्राइस डिफरेंस यहाँ पे आपको 15,000 का देखने को मिल जाता है OnePlus 9 और जो OnePlus 9 Pro है इसके बीच में ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से फिट हो पाएगा। जितने क्वेश्चंस आप सभी लोगों ने मुझसे पूछे थे और मैंने जो पिक करे थे उन सभी का मैंने आंसर दे दिया है। अब जिन लोगों का क्वेश्चन पिक नहीं हुआ उसका सिर्फ और सिर्फ एक रीज़न है कि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती है, लेकिन आप नाराज़ मत होना। आपका जो नेक्स्ट Q&A है उसके अंदर मैं जो आपके क्वेश्चन है वो पिक करूंगा और नेक्स्ट Q&A भी हम जल्दी इस चैनल पर लेके आएंगे। तो अब इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं आपसे कोई और इंटरेस्टिंग सी वीडियो में। Till then thank you, good bye.